नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि लास्ट दो वीडियो से मैं आपको संतान भाव के फल बता रहा हूं कि संतान होगी नहीं होगी, अगर होगी तो कैसी होगी, इसके बारे में मैंने वर्णन किया है पीछे, जो शास्त्रीय मत के अनुसार। ये कोई मत ऐसा नहीं है जो किसी की रिसर्च है या किसी का कुछ है, ये ऋषि मुनियों द्वारा लिखे हुए ही सूत्र हैं जो हमारे शास्त्रों में दिए गए हैं। उन्हीं सूत्रों को मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। दो वीडियो इसकी हो चुकी है, अगर आपने वो ना देखी हो तो देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट। आज तीसरी वीडियो में आपको बताने चाहता हूं कि उसके अलावा जो दो मैं पढ़ाए हैं आपको, और क्या-क्या योग और सिद्धांत बनते हैं जो बताते हैं कि संतान होगी या नहीं होगी। तो कहते हैं सुतनाथ जीव कुछ भास्करेशु वै, सुतनाथ जीव कुछ भास्करेशु वै, पुरुषांश केशु च गतेशु कुत्रचित। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं यदि पांचवें घर का स्वामी सुतनाथ, सुतनाथ मीन्स सुत, सुत स्थान जो हमारा होता है पांचवा घर होता है, पांचवें घर का स्वामी कुछ भास्करेशु वै, कुछ बोलते हैं मंगल को, भास्कर बोलते हैं सूर्य को, और जीव बोलते हैं बृहस्पति। सुतनाथ जीव पांचवें घर का स्वामी, बृहस्पति, कुछ मंगल, भास्करेशु सूर्य, चाहे कहीं भी हो, चाहे कहीं भी हो, लेकिन पुरुष नवांश में, तो मुनियों का मत है कि ऐसे व्यक्ति के बहुत पुत्र होते हैं। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि आप ये देखिए कि आपकी कुंडली में पांचवें घर का स्वामी कौन बनता है, उसको नोट कर लीजिए, बृहस्पति को नोट कर लीजिए, मंगल को नोट कर लीजिए और सूर्य को नोट कर लीजिए। चार ग्रह आपने नोट कर लिया। अब आप ये देखिए कि ये चार ग्रह डी नाइन चार्ट में जो नवांश कुंडली होती है उसमें किस किस राशि में गए। अगर ये पुरुष राशि में गए हैं, पुरुष राशि कौन सी होती है? पुरुष राशि जितनी भी ऑड राशि होती है, विषम राशि होती है, जैसे एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, ये ऑड राशि होती है, ये पुरुष राशि। तो अगर ये पुरुष राशि में गए चारों, चार में से तीन भी आप समझ लें अगर इसके अंदर तो भी काम चल जाएगा, पर चारों हो तो बहुत ही अच्छा है, पर चार में से तीन भी अगर ये पुरुष राशि में गए हैं तो ऐसे व्यक्ति के बहुत पुत्र हो संतान। और यदि पंचमेश बली होगा, यदि पंचम भाव का स्वामी बली है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, शुभ ग्रहों से युक्त है, शुभ ग्रह जो होते हैं हमारे वही गुरु, शुक्र, बुध, चंद्र, इनसे युक्त है या इनसे ग्रस्त है, तो ऐसे केस में तो सुपुत्र होते हैं। सुपुत्र मीन्स के वो पुत्र जो हैं आपकी आज्ञा मानने वाले होते हैं, आपके दिए गए संस्कारों पर चलने वाले। और यदि पंचमेश निर्बल हो, पंचम भाव का स्वामी निर्बल हो, कमजोर हो, पाप ग्रहों के साथ हो, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो, पाप ग्रह कौन से हमारे? मंगल, शनि, राहु, केतु, सूर्य, अगर इनके साथ बैठा हो पांचवें घर का स्वामी या इनसे ग्रस्त हो, दो या दो से अधिक ग्रह हो, तो पंचमेश निर्बल हो जाएगा, या छठे, आठवें, बारहवें भाव में चला गया हो तो निर्बल हो गया। अब पंचमेश निर्बल हो गया तो ऐसे संतान, ऐसे इंसान के पुत्र तो होंगे, लेकिन वो कुपुत्र होंगे, वो मतलब आपकी आज्ञा को नहीं मानेंगे, आपकी आज्ञा को शिरोधार्य नहीं करेंगे, आपके दिए गए संस्कार पर नहीं चलेंगे। तो ये चीज भी ध्यान देनी होती। इसके बाद कहते हैं एक और श्लोक है जिसमें कहा गया है, पुराशेन से धीश्वरे पुग्रहेन्द्र युक्ते द्रष्टे पुग्रहे प्रप्रसूति। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं किसी कन्या, किसी व्यक्ति के कन्या होंगी या पुत्र, ये सिद्धांत कैसे पता लगाए? ये बहुत बड़ा ज्वलंत प्रश्न होता है कुंडली देख के कि भाई कन्या होंगी या पुत्र होंगे। लेकिन आज के जमाने में ये चीज मैं तो अपनी तरफ से यही कहता हूं कि नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि पुत्र और पुत्री में एकमात्र एक परसेंट का भी डिफरेंस नहीं है, बल्कि पुत्रियों ने जो आज दिखाया है वो शायद पुत्र भी वो काम नहीं कर पाते। बट फिर भी चूंकि शास्त्र में नियम दिया है इसलिए मैं आपको नियम वो बता रहा हूं। वो नियम ये कहता है कि किसी व्यक्ति के कन्या विशेष होंगी या पुत्र विशेष, इसका सिद्धांत ऊपर दिए गए श्लोक में बताया गया है। वो कहता है यदि पंचम भाव पुरुष राशि पुरुष अंश में स्थित, पुरुष अंश में स्थित होगा मतलब क्या है कि डी नाइन चार्ट में पंचम भाव में पुरुष राशि, आप डी नाइन चार्ट भी आपको लेके बैठना पड़ेगा साथ, डी वन और डी नाइन चार्ट दोनों, लगन कुंडली और नवांश कुंडली दोनों आपको लेके बैठनी पड़ेंगी। अगर लगन कुंडली में भी पंचम भाव में पुरुष राशि हो, डी नाइन चार्ट में भी पंचम भाव में पुरुष राशि हो, पंचम भाव में पुरुष ग्रह बैठे हो या पंचम को पुरुष ग्रह देखते हो, और पंचमेश भी पुरुष राशि या पुरुष नवांश में स्थित हो, जो पंचमेश है पंचम भाव का स्वामी है वो भी पुरुष राशि में हो डी वन चार्ट में, और नवांश कुंडली में भी अगर वो पुरुष नवांश में है, पुरुष राशि में है और पुरुष ग्रहों से देखा जाता है, तो ऐसे व्यक्ति के पुत्र हो। तो देखिए कितना सिंपल है, मतलब बहुत ही, इसमें से आप ये लगाइए जितने नियम इसमें दिए हैं, चार या पांच या छह, उन नियमों में से आप कम से कम लगा लीजिए कि मैक्सिमम कितने नियम लगते हैं। जहां मैक्सिमम लगेंगे तो आप कह सकते हैं कि भाई पुत्री होने का विशेष योग है या पुत्र होने का विशेष योग। तो वही इन्होंने इसके अंदर बताया है कि पंचम भाव में पुरुष राशि हो, नवांश कुंडली में पंचम भाव में पुरुष राशि हो, पंचम भाव में पुरुष ग्रह बैठे हो, पंचम भाव को पुरुष ग्रह देखते हो, पंचमेश भी पुरुष राशि में बैठा हो, पंचमेश नवांश कुंडली के अंदर भी जो नवांश वो पंच, उस पुरुष राशि में पुरुष अंश में स्थित हो, पुरुष नवा राशि में स्थित हो, जो डी वन का पंचमेश है वो नवांश कुंडली में आपको चेक करना है कि वो किस राशि में है, तो वो भी पुरुष राशि में होना चाहिए। और पुरुष ग्रहों से देखा जाता हो डी वन कुंडली में तो पुत्र। किंतु यदि पंचम भाव में स्त्री राशि हो, स्त्री नवांश हो, जो पंचम भाव आपका डी वन चार्ट है उसमें पंचम भाव में राशि भी स्त्री है। स्त्री राशि कौन सी होती है? सम राशियां होती हैं, दो चार छह आठ दस बारह, जो दूसरे डिवाइड हो जाए। तो पंचम भाव में स्त्री राशि हो, नवांश चार्ट में भी पंचम भाव में स्त्री राशि हो, पंचम में स्त्री ग्रह बैठे हो, पंचम को स्त्री ग्रह देखते हो, पंचमेश जो पंचम भाव का स्वामी वो आपका स्त्री राशि में हो, या नवांश कुंडली में भी डी वन चार्ट का पंचमेश स्त्री राशि में गया है तो कन्याएं हो। और ये गत ये बातें पूर्ण रूप से घटित नहीं होती। यही बात बोला है कि मतलब पूर्ण रूप से ऐसा नहीं होगा कि पुरुष अंश में भी है, पुरुष नवांश में भी है, पुरुष ग्रह द्वारा देखा भी जा रहा है, पुरुष ग्रह से युत भी है, और पंचमेश भी पुरुष अंश में बैठा है, और पंचमेश नाइन डी नाइन चार्ट के अंदर जाके भी वो पुरुष नवांश में बैठ गया। ये सारी बातें नहीं घटती, तो मिला जुला प्रभाव होता है। लेकिन मैक्सिमम जो होगा, अगर छह बातें हैं तो छह में से चार बातें अगर आपके उसमें आ रही हैं तो आप कह सकते हैं पुत्री योग है या पुत्री योग। तो एक श्लोक ये था जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और मैं यही कहूंगा आप इस श्लोक को ज्यादा मत लगाइए, इसको केवल आप नॉलेज के लिए सीख सकते हैं। यहाँ क्या बोल, यहाँ कहता है बल युक्तो स्वग्रहांशे वर्ष सीतावुपच यक्षगो पूसा में स्त्री नाम व कुज चंद्रो यदा तदा संभवती गर्भ है। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं यदि पुरुष की कुंडली में सूर्य और शुक्र, पुरुष की कुंडली में अगर मेल चार्ट है, मेल जातक की कुंडली है, उसमें सूर्य और शुक्र अपने घर में बैठे हों और अपने नवांश में बैठे हों, पुरुष की कुंडली में सूर्य और शुक्र अपने घर में हों और अपने नवांश में हों और उपचय स्थानों में जा रहे हैं। उपचय स्थान कौन से होते हैं? तीसरा, छठा, दसवां और ग्यारहवां, ये उपचय स्थान होते हैं, वृद्धि के स्थान होते हैं ये वाले। तो अगर पुरुषी कुंडली में सूर्य शुक्र अपने घर में बैठे हों और अपने नवांश में बैठे हों और उपचय स्थानों में जा रहे हों तो गर्भ रहता है। और स्त्री कुंडली में मंगल और चंद्रमा अपने घर और अंश में बलवान होकर उपचय स्थान में जा रहे हों तो गर्भ। ये श्लोक शायद आप समझ नहीं पाए ठीक से, मैं फिर दोबारा से आपको समझा देता हूँ। देखिए, पुरुषी कुंडली अगर आप देख रहे हैं तो आप ये देखिए कि सूर्य और शुक्र अपने घर में बैठे हैं क्या, स्वयं राशि के बैठे हैं क्या, और स्वयं नवांश के बैठे हैं क्या, डी नाइन चार्ट। अगर स्वयं राशि और स्वयं नवांश के बैठे हैं तो बहुत अच्छा है। और गोचर में सूर्य शुक्र उपचय स्थानों में जा रहे हैं, उपचय स्थान तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में लगन से गोचर अगर आप लगाओगे तो, तो गर्भ ठहर जाता। कई स्त्रियों के गर्भ नहीं ठहरता तो वो इस बात से बड़े परेशान रहते हैं कि साहब कंसीव ही नहीं होता है, सब कुछ ठीक है, टेस्ट करा लिया, एवरीथिंग इज ओके, लेकिन कंसीव नहीं। तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि आप इस तरह की चीजों का या इस श्लोक का इस्तेमाल करें और उन्हें बताएं। अगर जी लेडी की कुंडली है, फीमेल जातक की कुंडली है, तो उससे कहिए कि मंगल और चंद्रमा अगर आपके अपने घर में है और अपने अंश में बलवान होकर उपचय स्थानों में जा रहे हैं तो गर्भ ठहर जाता है। एक श्लोक और ले लेते हैं। इस श्लोक में यह बताया गया है कि कितने पुत्र होंगे। आल्दो आज इसका रेलिवेंस नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको क्योंकि शास्त्र में दिया है बता रहा हूं, इसका रेलिवेंस आज क्यों नहीं है। आज रेलिवेंस इसलिए इसका नहीं है क्योंकि आजकल फैमिली प्लानिंग के बहुत मेथड्स, माता पिता दोनों संतान करने योग्य हैं, संतान पैदा करने योग्य हैं, लेकिन वो संतान पैदा नहीं करना चाहते, तो डिफरेंट फैमिली प्लानिंग मेथड्स का सहारा ले। तो इसलिए आज के जमाने में ये बताना कि आपके छह पुत्र हैं या आपके पांच पुत्र हैं या आपके चार पुत्र हैं, वो देश काल परिस्थिति के हिसाब से उचित। बट फिर भी जो शास्त्र में लिखा है वो मैं आपके सामने एक बार पढ़ देता हूँ। उसमें कहते हैं कौन से ग्रह पांचवें घर में बैठे हैं ये चेक कर, और पांचवें घर के स्वामी के साथ ग्रह कौन से ग्रह पांचवें घर में बैठे हैं या पांचवें घर के स्वामी के साथ, उनमें से कितने ऐसे हैं जो मित्र नीच और शत्रु नवांश, उनमें से कितने ऐसे हैं जो मित्र शत्रु और नीच नवांश में हैं। मतलब उनको देखिए कि जो वो ग्रह बैठे हैं पांचवें घर में या पांचवें घर के स्वामी के साथ, वो डी नाइन चार्ट में मित्र राशि में है, नीच राशि में है या शत्रु राशि। इसी प्रकार यह विचारिए कि बृहस्पति से पंचम स्थान में कौन कौन से ग्रह हैं और बृहस्पति से पंचम स्थान का स्वामी मित्र नवांश में है या नहीं। बृहस्पति से पंचम स्थान, बृहस्पति से पंचम बहुत इंपॉर्टेंट है डी वन चार्ट पे, क्योंकि कारक से पंचम, तो बृहस्पति से पंचम स्थान का स्वामी अगर मित्र नवांश में है, यह भी देखना चाहिए कि सूर्य जिस नवांश में है उससे पंचम में जो ग्रह, बृहस्पति से पंचम में और सूर्य जिस नवांश में है उससे पंचम में जो ग्रह बैठे हैं उससे पंचम का जो स्वामी है वह मित्र नवांश में है या नहीं। तो यह बताता है आपको कि आपके कितनी संतान होंगी, कितने ग्रह बैठे हैं, जितने ग्रह बैठे हैं उतने ही संतान। ये आपका ये था श्लोक। तो आशा करता हूं आपको जो मैंने ये शास्त्रों के हिसाब से संतान के श्लोक बताए आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग कुछ क्लास अटेंड क्लास शुरू करने जा रहे हैं astrology के ऊपर, एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज के ऊपर। जो भी इंटरेस्टेड हैं वो शुरू कर सकते हैं। एक और चीज मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जितने भी कमेंट्स हैं आप दीजिए जो आपकी नॉलेज से संबंधित, कुंडली से संबंधित नहीं कि कुंडली हल करवाएं आप, लेकिन नॉलेज से संबंधित जो भी आपके कमेंट्स हैं एस्ट्रोलॉजिकल नॉलेज संबंधित, वो आप भेज सकते हैं। बीच में मैं एक क्लास लेने वाला हूं जिसके अंदर मैं आप सबके कमेंट्स और सबका आंसर मैं आप। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, नमस्कार।